गाइस मेरे को एक बात बताओ, अब से ठीक 24 घंटे के बाद अगर आपके फोन में 2 करोड़ रुपए आते हैं तो आपको कैसा लगेगा? सोचो सोचो कैसा लगेगा। और ये ड्रीम आपका पूरे होने वाला है और आज ही पूरा हो सकता है अगर आप ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक पूरा ध्यान से देख लेते हो, क्योंकि जो मुंबई और हैदराबाद का मैच है ना भाई, ये जैकपॉट मैच है और ऐसे मैच ना आईपीएल में कुछ ही ऐसे होते हैं जो जैकपॉट जाने वाले होते हैं। अभी 4 दिन पहले हमने दिल्ली के मैच में जैकपॉट बनवाया था जिसमें हमारे एक मेंबर ने 2 करोड़ रुपए जीते थे, तो आज फिर से आप 2 करोड़ जीत सकते हो। और ये तो आप देख ही रहे हो कि रोजाना आईपीएल का हर एक मैच वैसे जा रहा है जिसे मैं आपको वीडियो में एक्सप्लेन कर रहा हूं। कल की देख लो आप, एक विराट कोहली अनलकी था, अदरवाइज तुषार देशपांडे 3 विकेट लिए, मैंने आपको वीडियो में समझाया था। उसके अलावा शिवम दुबे मैंने आपको वीडियो में समझाया था, बंदे ने 50 प्लस बना दिए। उसके अलावा फाफ डुप्लेसिस हो, कितना अच्छा स्कोर किया। ग्लेन मैक्सवेल हो, मैंने आपको बार बार टेलीग्राम पर बोला कि ग्लेन मैक्सवेल आज ट्रंप प्लेयर होगा, क्या करा भाई, ताबड़तोड़ इनिंग खेल गया है। तो अगर आज आपको मेगा लीग में टॉप रैंक करनी है, अगर आपको क्लीन स्वीप मारना है, तो भाई फिर से सुन लेना इस वीडियो में कि आज रोहित शर्मा फ्लॉप होगा या रन बनाएगा, और इसके अलावा आज क्रिस ग्रीन को कैप्टन करना है या नहीं करना है, और इसके अलावा आज आपका सूर्य कुमार यादव क्या फिर से रन बनाएगा, और यहां से यहां से मयंक अग्रवाल जो लगातार फ्लॉप चल रहा है, क्या आज फिर से वो फ्लॉप होगा? और भाई हैदराबाद में मैच है तो हैदराबाद की पिच पे क्या आज 200 प्लस बन पाएंगे? और अगर बनेंगे भी तो जो विकेट गिरेंगे वो पेसर्स को कितने मिलेंगे, स्पिनर्स को कितने मिलेंगे, और मिलेंगे तो कौन कौन विकेट लेगा, हर एक चीज मैं एक्सप्लेन करूंगा। और उसके बाद फिर जो आपकी टीम बनेगी, मेरे हिसाब से आप किसी को भी इजीली हरा करके आराम से लाखों रुपए का प्रॉफिट कमा सकते हो, जैसे हम रोजाना कमा रहे हैं। जो लोग मेरे साथ टेलीग्राम पे जुड़े हुए हैं रोजाना विनिंग प्रूफ देख रहे हैं टेलीग्राम पे, और जो लोग मेरे वीडियोस को देख रहे हैं वो भी रोजाना देख रहे हैं कि जो कुछ मैं वीडियो में एक्सप्लेन कर रहा हूं पूरा का पूरा मैच हर रोज वैसे ही हो रहा है। तो उम्मीद करता हूं कि आज आपने जैकपॉट मारना है, सभी लोग जीतने के लिए आए तो सभी लोग पूरा वीडियो जरूर देखेंगे। और गाइस अगर आप पूरे आईपीएल में विन करना चाहते हो तो उसके लिए करना क्या है भाई, रोजाना वीडियोस देखने, रोजाना वीडियो देखोगे, रोजाना आपको मैच से पहले पता चल जाएगा कि मैच में क्या होगा, फिर आप एक अच्छी टीम बना करके रोजाना प्रॉफिट कमा लोगे। बट रोजाना वीडियो देखने के लिए भी तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा ना, क्योंकि रोजाना वीडियो वही देख सकता है जिसने सब्सक्राइब कर रखा होगा। तो अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, 21 लाख लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है, इंडिया का सबसे बड़ा फैंटेसी यूट्यूब चैनल है। आप कहां हो भाई, सबसे ज्यादा हम लोग विन कर रहे हैं। तो नीचे जो सब्सक्राइब का बटन आपको दिख रहा है, जल्दी से उसको दबा दो, कोई पैसा नहीं लगता सब्सक्राइब करने का। और सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन दबा देना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए और आप वीडियो देख करके अच्छा खासा पैसा कमा लो। और गाइस जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, देखो यार अभी 3:30 बज रहे हैं रात के और मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूं, तो इतना फर्ज तो आपको ही बनता है ना, जो मैं मेहनत आपके लिए कर रहा हूं उसको लाइक कर दो। तो आपने करना क्या है, जस्ट वीडियो देखते देखते एक लाइक का जो बटन है उसको क्लिक करना है। तो उम्मीद करता हूं सबने लाइक कर दिया होगा, नहीं करा है तो अभी लाइक कर दीजिए। अब गाइस मैच की बात कर लेते हैं।
पच्चीसवां मैच है, साढ़े सात बजे शाम को खेला जाएगा और ये मैच हैदराबाद में खेला जाएगा। यहां पर जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि एक एक प्लेयर का एक्सप्लेन कर दूंगा कौन क्या करने वाला है। बाकी जो फाइनल टीम है जिसके साथ मैं लाखों रुपए इन्वेस्ट करता हूं, जिस साथ मैं रोजाना लाखों जीत रहा हूं स्मॉल लीग खेल करके, हमारी पूरी FCG फैमिली रोजाना करोड़ के ऊपर जीत रही है। अगर आपको वो फाइनल विनिंग टीम फ्री में चाहिए टॉस के बाद, तो भाई उसके लिए आपको मेरा ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। क्या नाम है टेलीग्राम चैनल का? Fantasy Cricket Guru. इंडिया का सबसे बड़ा फैंटेसी टेलीग्राम चैनल है, ब्लू टिक वेरीफाइड चैनल है। यहां पर सबसे ज्यादा लोग जुड़े हुए हैं जो सबसे ज्यादा विन कर रहे हैं। अगर आपको भी विन करना है भाई तो सोच क्या रहे हो, ज्वाइन कर लो। और ज्वाइन करने का सिंपल तरीका है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे, कमेंट सेक्शन में जाओगे, दोनों जगह पर मैंने Fantasy Cricket Guru Telegram channel का लिंक दे रखा है। आप लिंक पे क्लिक करोगे चैनल पे पहुंच जाओगे और नीचे ज्वाइन का बटन आएगा, वहां पे क्लिक करके ज्वाइन कर लेना। जाओ जल्दी जाओ, ये जरूरी है भाई, बाद में आप पूरा वीडियो देख लेना। अगर बाई चांस लिंक से ज्वाइन नहीं हो रहा तो आप टेलीग्राम पे सर्च करो Fantasy Cricket Guru. क्या सर्च करना है? Fantasy Cricket Guru. 12 लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर वाला ब्लू टिक चैनल मिलेगा, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। यहां पर आपको टॉस के बाद फ्री में टीम मिलेगी, फ्री में आपको गिवर्स मिलेंगे, फ्री में आपको टिप्स मिलेगी, विनिंग प्रूफ मिलेंगे और बहुत सारी चीजें मिलेंगी, ठीक है। उम्मीद करता हूं ज्वाइन कर लिया होगा, नहीं कराया जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। अब गाइस आगे मैं आपको बता देता हूं कि आपने खेलना कहां पे है। जो आज आप मैं लाखों की बातें कर रहा हूं ना, जीतोगे कहां पे? तो भाई एक ही तो प्लेटफॉर्म है, Vision11। आप रोजाना मुझे देख ही रहे हो टेलीग्राम पे, मेरा सारा इन्वेस्टमेंट लगभग लगभग Vision11 पे हो रहा है। क्यों? क्योंकि भाई यहाँ पे एंट्री फीस तो है ही नहीं। देखो जिस लीग के लिए Vision11 बावन सौ रुपए से भी कम ले रहा है, जो दस हजार की विनिंग अमाउंट होती है, उस लीग के लिए, इसके लिए Vision11 बारह सौ बावन सौ रुपए से भी कम ले रहा है। उसी लीग के लिए अदर एप्लीकेशन, अदर एप्लीकेशन से मतलब आप समझ रहे हो, जहां पे आज आमिर खान भी बोल रहा है खेलने के लिए, वो एप्लीकेशन आपसे कितना ज्यादा कमीशन ले रही है, साढ़े पांच सौ रुपए एक्स्ट्रा ले रही है एक ही लीग ज्वाइन करने पर, ठीक है। और आप अगर कम बजट वाले हो तो जिस लीग के लिए पांच सौ पंद्रह रुपए Vision11 ले रहा है, उसी लीग के लिए अदर एप्लीकेशन साढ़े पांच सौ रुपए ले रही है। यहां पर भी पैंतीस रुपए आपके एक ही लीग ज्वाइन करने में बच जाते हैं। तो ये तो मिनिमम एंट्री फीस है और यहां पर कंपटीशन भी मिनिमम है। अगर आपकी एवरेज टीम है, बहुत अच्छी टीम नहीं है, तब भी आप यहां पर बहुत आसानी के साथ विन कर लेते हो, ठीक है। तो जिसने अभी तक Vision11 ऐप को डाउनलोड नहीं किया और आप आसानी के साथ ढेर सारा पैसा मेरे साथ कमाना चाहते हो तो भाई डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है, जाकर डाउनलोड करो। अब डाउनलोड करने पर आपको क्या मिलेगा, 500 का फ्री बोनस मिलेगा, पहले डिपॉजिट पर हंड्रेड परसेंट कैश बोनस मिलेगा और पचास हजार रुपए का आज के मैच में फ्री गिव मिलेगा अगर आप मेरे लिंक से जाकर डाउनलोड करते हो तो। डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक दे रखा है। यहां पर आपको एक करोड़ रुपए का लीडर बोर्ड भी मिला हुआ है, आप लीडर बोर्ड ज्वाइन करो फ्री में, और अगर आप टॉप पे आ गए तो आप एसयूवी कार और बहुत सारी चीजें यहां पर जीत सकते हो, ठीक है। तो जिसने डाउनलोड नहीं किया जाकर कर लीजिएगा। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं आपसे मैच के बारे में, तो ये मैच आपका खेला जाएगा हैदराबाद में। अब हैदराबाद का टेम्परेचर अगर हम बात करें तो 25 और बारिश के चांस होंगे नहीं। बाकी जो पिच है भाई, जो पुरानी हैदराबाद की पिच हुआ करती थी ना, वो न्यूट्रल पिच हुआ करती थी, जहां पर बहुत ज्यादा स्कोर बनता नहीं था, स्पिन और पेस को बराबर हेल्प मिलती थी। बट अभी यहां पर जो पिच है वो ऐसी है, यहां पर 200 के आसपास स्कोर बन रहा है। अभी मैं आगे आपको दिखाऊंगा, तो एक बार फिर से हमें 180 190 का स्कोर यहां पर देखने को मिल सकता है। अब आप देख सकते हो दो इंटरनेशनल मैचेस खेले गए यहाँ पर, दोनों मैचों में आप देखोगे एक सौ छियानवे का एवरेज स्कोर रहा है, तो मतलब हाई स्कोरिंग पिच है। बाकी जो आईपीएल के टी ट्वेंटी लीग्स के मैचेस हैं, पुराने वाले मैचेस की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर एक सौ अट्ठावन का एवरेज स्कोर है। बट इस सीजन में जो मैच खेले गए, इस सीजन में काफी हाई स्कोरिंग मैच खेले जा रहे हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूं, लास्ट जो मैच खेला गया था यहाँ पर हैदराबाद और आपके कोलकाता के बीच में, इस मैच में हैदराबाद की टीम ने 228 बनाए। हैदराबाद जैसी टीम 228 बना रही है। हाँ, कोलकाता ने भी पीछा किया और 205 बना पाई, 23 रन से हैदराबाद की टीम मैच जीत गई। इसमें देखो पेसर्स को 8 विकेट मिले हैं और स्पिनर्स को 3 मिले हैं। तो पेसर्स को थोड़े से ज्यादा विकेट मिले, स्पिनर्स को कम मिले। बाकी उसके पहले मैच आप देखिए पंजाब और हैदराबाद का, ये मैच लो स्कोरिंग रहा था। पंजाब की टीम सिर्फ 143 बना पाई और 143 के स्कोर को हैदराबाद की टीम ने सिर्फ 17 ओवर में चेज कर लिया। मतलब पिच खराब नहीं थी, पंजाब की बैटिंग खराब थी। और इस मैच में आप देखिए पेसर्स को मिले 6 विकेट और स्पिनर्स को मिले 5 विकेट, और इन 5 विकेट में 4 विकेट मयंक मारखंडे के थे, ये चीज याद रखना, ठीक है। तो स्पिनर मयंक मारखंडे आपके लिए एक बार फिर से इंपॉर्टेंट होंगे इस ग्राउंड पे। अब उसके पहले एक और मैच खेला गया इसी सीजन में, इस मैच में फिर से 200 प्लस बनाए राजस्थान की टीम ने। तो यहां पर आप देख सकते हो 3 में से 2 मैच में 200 प्लस बने हैं। अब ये मैच बहत्तर रन से राजस्थान की टीम ने जीता था। इस मैच में आप देखोगे तो 8 विकेट पेसर्स को मिले और 5 विकेट स्पिनर्स को मिले हैं। तो पेसर्स को थोड़े से ज्यादा मिल रहे हैं, हालांकि स्पिनर्स को भी यहाँ पे विकेट मिल रहे हैं। तो ये हो गए पिछले 3 मैच इस आईपीएल के। अब मैं आपको दिखा देता हूं कि पिछले जो 4 मैच यहाँ पर खेले गए हैं उसमें विकेट जो गिरे हैं किसको कितने मिले हैं, ताकि आपको समझ में आ जाए कि आपने पेसर कितने रखने हैं, स्पिनर कितने रखने हैं। तो ये चीज बहुत जरूरी है तो होती है आपको पिच को समझना अगर आप फैंटेसी में जीतना चाहते हो तो। भाई पेसर्स को 28 विकेट मिले हैं और स्पिनर्स को 17 मिले हैं, मतलब 10 विकेट ज्यादा मिले हैं। आप कह सकते हो 30% ज्यादा विकेट पेसर्स को मिल रहे हैं। और जो विकेट गिरे हैं पेसर्स को पहली और सेकंड इनिंग लगभग बराबर मिले हैं और स्पिनर्स को भी लगभग बराबर मिले हैं। तो फर्स्ट और सेकंड इनिंग का हम यहाँ पर कंपेयर कर ही नहीं सकते कि फर्स्ट में पेसर्स को ज्यादा मिल रहे हैं या स्पिनर्स को ज्यादा मिल रहे हैं। अब गाइस अगर हम बात करें हेड टू हेड की, तो हेड टू हेड में आप देखिए बराबर बराबर मैच जीते हैं। मुंबई की टीम ने 10 जीते हैं तो हैदराबाद की टीम ने 9 जीते हैं, तो ज्यादा फर्क है नहीं। और इस मैच में मेरे हिसाब से कड़ा मुकाबला होगा, दोनों ही टीमें दावेदार होंगी और मेरे हिसाब से शायद होम कंडीशंस का फायदा उठाते हुए हैदराबाद इस मैच को जीत सकती है। आगे मैं आपको दिखाऊंगा। अब गाइस अगर हम पिछले 4 की बात करें तो यहाँ पर भी दोनों ही टीमें 50-50 हैं, 2 हैदराबाद जीती है, 2 मुंबई की टीम जीती है। अब गाइस आगे मैं आपको दिखा देता हूं कि जो पिछले 4 मैच खेले गए हैं, ठीक है, हमने पिच की बात कर ली, हमने ग्राउंड की बात कर ली, हमने स्पिन वर्सेस पेस की बात कर ली, ठीक है, ये तो देख ली कि भाई ये टीमें जो खेल रही है, इसमें जो प्लेयर खेल रहे हैं, परफॉर्म कौन कर रहा है हेड टू हेड में, ताकि आपको थोड़ा सा अंदाजा हो जाए कि मैंने किस प्लेयर को टीम में रखना है। तो यहां पर मैं बात कर लेता हूं पिछले चार मैचों की। देखो एक एक चीज आपको एक्सप्लेन करते चलूंगा और इतने अच्छे से एक्सप्लेन करते चलूंगा, अगर आपने वो बीस टीमें बनाते वक्त हर एक चीज मेरी जो है अपनी टीम में अप्लाई कर दी तो आप आसानी के साथ दो करोड़ रुपए आज जीत सकते हो। तो गाइस बात करूं पिछले चार मैचों की, तो लास्ट मैच में आपके त्रिपाठी ने बनाए थे छिहत्तर, ठीक है। और उसके बाद आप देखोगे भुवनेश्वर कुमार एक विकेट ले रहा है और आपके सुंदर को भी एक विकेट मिल रहा है, उमरान मलिक तीन विकेट। उमरान मलिक ने इस मैच में तीन विकेट लिए थे और दो हज़ार इक्कीस का जो आईपीएल था उसमें एक विकेट लिया था। बाकी इसके अलावा आपको और कोई प्लेयर परफॉर्म करते हुए नहीं दिख रहा। हैदराबाद की जो ये टीम है बहुत नई टीम है, जो पुराने प्लेयर है वो सारे बाहर हो चुके हैं, जो यहाँ पर खेलते थे दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस में एक आधी प्लेयर है, ठीक है। तो इस वजह से आपको हैदराबाद के ज्यादा प्लेयर यहाँ पर दिख नहीं रहे। अब मुंबई की तरफ से हम बात करें तो मुंबई की तरफ से आप देखोगे आपके रोहित शर्मा, ईशान किशन और स्काई, ये तीन प्लेयर हैं जो पिछले चार मैचों में परफॉर्म करते हुए दिख रहे हैं। देखो स्काई का देख लो, यहाँ पे स्काई बयासी बना रहे हैं और यहाँ पे स्काई छत्तीस बना रहे हैं, तो चार में से दो मैचों में स्काई ने परफॉर्मेंस किया है। किशन आपके देख लो यहाँ पर तिरालीस बना रहे हैं, किशन यहाँ पे चौरासी बना रहे हैं और किशन यहाँ पे तैंतीस बना रहे हैं। तो किशन सबसे ज्यादा कंसिस्टेंटली परफॉर्म करने वाला प्लेयर है मुंबई की तरफ से। रोहित भी आपको दो मैचों में दिख जाएगा, रोहित अड़तालीस और रोहित बत्तीस। और आपको बता दूं रोहित इन दो मैचों को अगर आप छोड़ दो हैदराबाद वर्सेस मुंबई में, तो इसके पहले वाले जितने भी मैच है चार पांच, सब में फ्लॉप हुआ है रोहित। और इस ग्राउंड पे भी रोहित का परफॉर्मेंस हालांकि अच्छा है, पहले हैदराबाद के लिए भी खेला करते थे, हमें याद है जब हम छोटे थे, ठीक है। तो आज रोहित क्या करेगा मैं आपको आगे दिखाऊंगा। तो ये कुछ प्लेयर हैं जो आपके परफॉर्म करके दे रहे हैं। बाकी बॉलिंग में तो आपको कोई दिखेगा नहीं मुंबई की तरफ से, क्योंकि बॉलर सारे नए हैं। इसमें आपको रमनदीप पिछले मैच में तीन विकेट लिए थे और चावला ने एक विकेट लिया था, यही दो बॉलर दिखेंगे, बाकी और दिखेगा नहीं। तो ये हो गई हेड टू हेड की बात। अब गाइस हम देख लेते हैं कि भाई मैच कौन सी टीम जीतेगी। आपको क्या लग रहा है मुंबई जीतेगी? अरे गलतफहमी में हो क्या, हैदराबाद भी तगड़ा खेल रही है आजकल, और अगर हैरी ब्रुक पिछले मैच की तरह चल गया तो फिर कौन जीत सकता है हैदराबाद की टीम से। तो आपको क्या लगता है, आप अपना ओपिनियन दो, बट फ्री में मत दो भाई। मैं कह रहा हूं आप प्रोबो पे जाओ, प्रोबो पे जाके बताओ कि आज की कौन सी टीम मैच जीतेगी। मैं फिर भी थोड़ा सा फेवर कर रहा हूं मुंबई की टीम को। मुंबई की टीम थोड़ा सा कैप्टनसी वैप्टनसी आप लगा लो या फिर कॉम्बिनेशन लगा लो, तो मुंबई की टीम फेवरेट होनी चाहिए, मुंबई की टीम जीतनी चाहिए। बाकी आपको जो भी लगता है आप डिस्क्रिप्शन में जाओ, कमेंट सेक्शन में जाओ, प्रोबो को डाउनलोड करो और प्रोबो पे अपना ओपिनियन दो कि क्या आज मुंबई की टीम हैदराबाद से जीतने वाली है। मेरे को यस लग रहा है तो मैं यस करूंगा और मेरा ओपिनियन सही हुआ तो मेरे को पैसे मिलने वाले हैं। इसके अलावा आपको क्वेश्चन मिलेगा कौन आज ज्यादा रन बनाएगा, रोहित शर्मा या मयंक अग्रवाल? दोनों ही फ्लॉप है, दोनों ही फ्लॉप है। अब फ्लॉप में भी कौन सबसे ज्यादा फ्लॉप होगा वो देखने वाली बात होगी, लेकिन फिर भी मेरे को लग रहा है कि रोहित शर्मा आज ज्यादा बना देगा तो मैं रोहित शर्मा को वोट करूंगा। बाकी अपने हिसाब से प्रोबो पे जाके वोट कर देना, अगर आपको ओपिनियन सही हुआ तो आपको पैसे मिलने वाले हैं। अर्जुन तेंदुलकर क्या आज स्टार्टिंग इलेवन का हिस्सा होंगे?
आई थिंक शायद ड्रॉप कर दिए जाएंगे। अगर पहले बैटिंग करेगी मुंबई की टीम तब तो प्लेइंग इलेवन का हिस्सा होंगे नहीं, क्योंकि वो एज ए इंपैक्ट प्लेयर खेल रहे हैं। अगर बाद में अगर पहले फील्डिंग करी तो शायद प्लेइंग इलेवन का हिस्सा हो सकते हैं, बाकी फिर भी रिस्की है तो मैं नो करके चलूंगा। उसके अलावा क्या हैदराबाद पहले दो ओवर, पहले दो विकेट छह ओवर में निकाल लेगा मुंबई के, पहले दो विकेट आई थिंक एक ही विकेट ले पाएगा मुंबई का, तो ये चीज है, तो मैं यहाँ पर नो करूंगा। तो ये चीज है, अगर आपने अभी तक प्रोबो को डाउनलोड नहीं किया है तो भाई डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में जाओ, लिंक से जाकर डाउनलोड करो और जिस भी कैटेगरी में आप एक्सपर्ट हो उस कैटेगरी को चुनो और अपना ओपिनियन देकर पैसे कमाओ। अब हम प्लेइंग इलेवन की बात कर लेते हैं। <clears throat> देखो मुंबई की प्लेइंग इलेवन, इसमें आपको एक दो चेंजेस आज होते हुए दिख सकते हैं। जैसे लास्ट मैच में आपने देखा था आपके जॉनसन, इन्होंने दो विकेट तो निकाले थे लेकिन मार बहुत पड़ी थी, इन्होंने फिफ्टी प्लस रन दे दिए थे कोलकाता के अगेंस्ट। तो इनकी जगह पर अगर जोफ्रा आर्चर फिट होते हैं तो जोफ्रा आर्चर डायरेक्ट प्लेइंग इलेवन में आएंगे, और शायद अगर आपके यहाँ पर जो पिछले मैच में खेले थे इससे पहले वाले मैच में वो भी आ सकते हैं, ठीक है। अब गाइज मेरे हिसाब से इस टीम में ये एक चेंज होगा, बाकी इसके अलावा और कोई चेंज आपको देखने को ना मिले। अब प्लेइंग इलेवन की हम बात करें तो रोहित शर्मा और ईशान किशन ओपनिंग करेंगे, उसके बाद आपके तिलक वर्मा है, फिर आपके सूर्य कुमार यादव है और टिम डेविड है, कैमरून ग्रीन है, निहाल है, उसके बाद आपके Hrithik Shokeen right arm off break bowler है, और जिनको आज शायद ऋतिक शौकीन का मैंने आपको पिछले मैच बताया था कि बंदा विकेट निकालेगा, दो विकेट निकाले, आज बोल रहा हूं आज इसको मिला तो मिला, एक विकेट मिल सकता है, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा, रीजन आपको आगे मैं बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद जॉनसन या जोफ्रा आर्चर में से कोई खेलेगा, पीयूष चावला कंफर्म खेलेंगे, उसके बाद राइले मेरेडिथ है, अर्जुन तेंदुलकर आपके ट्वेल्थ प्लेयर के तौर पे खेल सकते हैं, मतलब इंपैक्ट प्लेयर। अब गाइस इस टीम में सबसे पहले हम देख लेते हैं कि राइट वर्सेस लेफ्ट, कितने लेफ्टीज हैं कितने राइटीज हैं। आप कैमरून ग्रीन का देख रहे हो, उनका बैटिंग ऑर्डर बहुत डाउन चला गया है, तो इनको लेना ना लेना लगभग थोड़ा सा रिस्की काम है। अब मैं आगे आपको दिखाऊंगा मैंने टीम में इनको लिया नहीं लिया है और क्यों लिया है क्यों नहीं लिया है। तो यहाँ पर आप लेफ्टीज देखिए, आपके दो लेफ्टी हैं, एक तो ईशान एक तिलक वर्मा, बाकी सारे के सारे राइट हैंड बैट्समैन हैं। अब इस टीम में सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ओवर कौन कौन डालने वाला है। तो ये इनके बॉलर्स हैं, एक इनके पास कैमरून ग्रीन भी है। तो इसमें आपके राइले मेरेडिथ के चार जाएंगे, पीयूष चावला के चार जाएंगे और जोफ्रा आर्चर या फिर जॉनसन जो भी खेलेगा मेरे हिसाब से इनके भी तीन से चार ओवर जाएंगे, और अगर जोफ्रा खेलेगा तो जोफ्रा के पूरे चार जाएंगे। ऋतिक शौकीन, ऋतिक शौकीन के भी दो से तीन ओवर जाएंगे, और अगर बहुत ज्यादा हेल्प हुई स्पिनर्स को तो इनके चार जा सकते हैं, अदरवाइज मेरे हिसाब से दो ओवर में ही शायद आज निपट जाएंगे। बाकी के जो ओवर है दो से तीन ओवर आपके कैमरून ग्रीन के खाते में जाएंगे। तो ये है आपके प्लेयर। अब बाकी जो इंपैक्ट प्लेयर होगा इनके, जैसे अर्जुन तेंदुलकर हो गया, कोई भी हो गया, तो वो सिचुएशन के हिसाब से देखा जाएगा कि इसको ओवर देने चाहिए और देने चाहिए तो कितने देने चाहिए, और जैसे भी सिचुएशन होगी मैं आपको टेलीग्राम पर टॉस के टाइम बता दूंगा पिच को देख करके। अब गाइस इस टीम में हम देख लेते हैं कि हमारी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे। मैं लूंगा आपके ईशान किशन को, तिलक वर्मा को, सूर्य कुमार यादव को। अब दुआ ये करना कि तिलक वर्मा की बैटिंग डाउन ना चली जाए, ठीक है। मैं अभी कैमरून ग्रीन को नहीं ले रहा, क्यों नहीं ले रहा आगे आपको दिखाऊंगा। मैं लूंगा आपके पीयूष चावला को, रायल मेरेडिथ को। मैंने पांच प्लेयर फिलहाल इस टीम से पिक किए हुए हैं। अगर जोफ्रा आर्चर खेले तो जोफ्रा आर्चर बाय डिफॉल्ट मेरा छठा प्लेयर हो जाएगा।
और अभी इनके बारे में मेरा थोड़ा कंफ्यूजन है, मैं ग्रीन को लेते नहीं रहा हूं, बाकी टॉस के टाइम पे चेंज हो सकता है माइंड, अगर प्लेइंग इलेवन में कुछ चेंज हुए या पिच इनके अकॉर्डिंग हुई तो। अब आगे मैं आपको दिखाता हूं मैं क्यों किसको ले रहा हूं। देखो आपके रोहित शर्मा, ये बंदा लास्ट मैच में आप देखा 20 रन बनाए और उसके पहले पैंसठ बनाए, उसके पहले 21 बनाए, तो मतलब 35 से 40 पॉइंट हर मैच में दे ही रहा है। और अगर थोड़ा बल्ला और चल गया तो आपको ज्यादा भी दे सकता है, लेकिन ये इतना मतलब केयरलेस होकर खेलता है, कभी भी आउट हो जाएगा। और इसका जो रिकॉर्ड है आप देखोगे इस ग्राउंड पे बहुत अच्छा नहीं है पिछले 5 मैचों में। हाँ, जब ये इनकी होम ग्राउंड हुआ करता था उस टाइम पे बहुत अच्छा खेलते थे, बट पिछले 5 मैचों में आप देखोगे 17 इनका स्कोर रहा है। इस टीम के अगेंस्ट आप देख लो, ये 2-3 इनिंग इनकी ठीक है, बाकी इसके अलावा आप इनका एवरेज देखो 20 का एवरेज है हैदराबाद के अगेंस्ट। तो इस वजह से मैं इनको नहीं ले रहा, मैं ले रहा हूं ऐसे प्लेयर को जो थोड़ा कंसिस्टेंटली परफॉर्म करता है, जैसे आपके ईशान किशन है। ईशान किशन रेगुलर रन बना रहा है और हालांकि ये भी थोड़ा सा मार के खेलता है, लेकिन उतना केयरलेस नहीं है जितना रोहित शर्मा है। 32 का एवरेज है हेड टू हेड में। इस ग्राउंड पे कुछ अच्छी इनिंग्स इनकी आई नहीं है, 23 का हाई स्कोर है, सिर्फ 49 रन बनाए 3 मैचों में, बट फिर भी अच्छा खेल रहा है। इनकी एक प्रॉब्लम है ईशान किशन की, लेफ्ट आर्म जो पेसर है उनके सामने जल्दी विकेट दे देता है और सामने वाली टीम के पास 2 लेफ्ट आर्म पेसर है, तो उस चीज से अगर ये बच गया तो फिर आपके लिए बहुत अच्छा चॉइस हो जाएगी। तिलक वर्मा है, तिलक वर्मा कंसिस्टेंटली रन बना रहा है और इनको ड्रॉप करना I think वो बहुत बड़ी बेवकूफी होगी स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग में आप ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि इस टीम के आगे जो लास्ट इनिंग थी वो 8 रन की थी, तो एक बार फिर से वो 8 रन की इनिंग आ सकती है, जैसे कल ऋतुराज गायकवाड़ की आई थी। ऋतुराज गायकवाड़ ने 2 मैच खेले हैदराबाद के अगेंस्ट, दोनों फ्लॉप हुए, तो ये इनके साथ भी हो सकता है। हालांकि स्मॉल लीग में तो मैं इनको ड्रॉप नहीं करूंगा, स्मॉल लीग में तो रोहित शर्मा को ड्रॉप करूंगा, आप ग्रैंड लीग में रोहित शर्मा को लेकर के इनको ड्रॉप कर सकते हो। अब सूर्य कुमार यादव आ गए, सूर्य कुमार यादव आप देख लीजिए लास्ट मैच में 43 बनाए, थोड़ा सा फॉर्म दिखा, उसके पहले लगातार फ्लॉप चल रहे थे। बाकी इस टीम के अगेंस्ट आप देखिए 82 रन, 36 रन, 27 रन, 23 रन, ठीक ठाक इनिंग खेली हुई है। लास्ट वाली तो बड़ी गजब इनिंग थी और एवरेज इनका 27 का है, काफी अच्छा है। ग्राउंड देख लीजिए 69 रन, 28 रन, 43 रन, ग्राउंड पे भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है। तो 8 मैचों में 35 का एवरेज है, काफी अच्छा है ग्राउंड पे, इसी वजह से मैं इनको टीम में रखूंगा। बस ये है कि थोड़ा ऊपर आ जाए बैटिंग के लिए। टिम डेविड है, इनका कुछ कंफर्म नहीं होता कब आएंगे स्मॉल लीग में, तो शायद मैं प्रीफर नहीं करूंगा। हालांकि एक चीज मैं आपको बता दूं, अगर आप ग्रैंड लीग खेलने वाले हो तो इस टीम के अगेंस्ट एक मैच खेला उसमें 46 बनाए, इस ग्राउंड पे एक मैच खेला उसमें 45 बनाए, तो इस तरीके से आपका जो टिम डेविड है काफी अच्छा है ग्रैंड लीग के लिए, लेकिन स्मॉल लीग के लिए रिस्की है। अब आ गया आपका कैमरून ग्रीन। भाई देखो रिसेंट इनका बहुत खराब है, 1 रन, 17 रन, 12 रन, 5 रन, लगातार फ्लॉप है और 2 ही विकेट अभी तक मिल पाए। विकेट टेकिंग बॉलर बिल्कुल नहीं है, लेकिन आप एक चीज को देखते हुए इनको टीम में रख सकते हो, वो ये कि इनको जो ये पैसे मिले ना आईपीएल में इतने सारे, वो इसी ग्राउंड की वजह से मिले हैं। इन्होंने इंडिया के अगेंस्ट इसी ग्राउंड पे 52 रन बनाए थे, जिसकी वजह से सबकी नजरों में आ गया और बहुत सारे पैसे मिल गए। तो उस परफॉर्मेंस को दोबारा दोहरा सकता है इस ग्राउंड पे, अदरवाइज मेरे हिसाब से जिस तरीके से खेल रहा ये बहुत ज्यादा केयरलेस बैट्समैन है और कुछ कर नहीं पा रहा, विकेट टेकिंग बॉलर नहीं है, तो मैं स्मॉल लीग में फिलहाल ले नहीं रहा। अगर मूड चेंज हुआ तो मैं टॉस के टाइम पे ले लूंगा, फिलहाल तो मैंने स्मॉल लीग में ड्रॉप किया हुआ है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बाद ऋतिक शौकीन है, ऋतिक शौकीन ने लास्ट मैच में 2 ओवर कराए, 4 ओवर कराए, 2 विकेट लिए, उसके पहले 1 विकेट लिया।
तो आज मेरे हिसाब से ये दो ओवर या तीन ओवर कर सकते हैं और right arm off break bowler है, सामने सारे के सारे राइट हैंड बैट्समैन है, इसलिए इनको शायद ज्यादा मौका मिलेगा नहीं विकेट लेने का। हालांकि इस पिच पे स्पिनर्स के लिए बहुत कुछ होता है, बट फिर भी मेरे हिसाब से इनसे ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस आपके चावला करके जाएंगे। और निहाल है, निहाल की बहुत डाउन बैटिंग आती है, स्मॉल लीग में लेना अच्छा नहीं होगा। जेनसन है, लास्ट मैच खेला और पचास से ज्यादा रन दे दिए, तो मेरे हिसाब से ये प्लेइंग इलेवन से बाहर होंगे, और अगर नहीं भी होते तो मैं इनको बाहर कर दूंगा, मैं अपनी टीम में लूंगा नहीं। ये जेनसन, मार्को जेनसन जो हैदराबाद की टीम में है उसके जुड़वा भाई है, दोनों का जन्म एक ही दिन हुआ था, एक मई दो हज़ार को। अब गाइस आगे चावला है आपके, रायले मेरेडिथ है। चावला का देखिए भाई क्या बॉलिंग करा रहा बंदा, पिछले चार तीन मैचों में चार विकेट ले चुका है, ठीक है। और इस टीम के अगेंस्ट आप देखोगे तो पंद्रह मैचों में दस विकेट, बहुत ज्यादा विकेट नहीं है। और इस ग्राउंड पे थोड़ा सा ये आउट ऑफ फॉर्म है, पिछले तीन मैचों में विकेट लेस है, तो मतलब विकेट लेस ही चल रहे हैं, बहुत अच्छी बॉलिंग नहीं करा रहे। बट अभी इस वक्त की जो पिच है, जिस तरीके से मार्कंडे ने चार विकेट निकाले, मेरे को उम्मीद है ये दो विकेट तो शायद लेके जाएगा, इसमें से मैं इनको टीम में रख रहा हूँ। हालांकि जो पास्ट का जो परफॉर्मेंस है पिछले चार पांच मैचों का, वो अलाउ नहीं करता इसको लेने का, बट फिर भी देखो अगर पिच रिपोर्ट इनके अगेंस्ट आई तो मैं इनको ड्रॉप कर दूंगा टॉस के टाइम पे टेलीग्राम पर। रायला मेरेडिथ है, दो मैच खेले, दो मैचों में तीन विकेट, काफी अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं। इस टीम के अगेंस्ट भी एक मैच में एक विकेट ले चुके हैं, तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक होंगे। और बीबीएल में लगातार परफॉर्म करके आ रहे हैं। तो ये हो गया आपकी प्लेइंग इलेवन। अब गाइस अर्जुन तेंदुलकर हो गया या आपके जोफ्रा आर्चर हो गए, उनके बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर आपसे जो इनके अरशद खान, कुमार कार्तिकेय, संदीप वारियर, इनमें से शायद कोई भी नहीं खेलेगा। खेलेगा तो कौन खेलेगा? जोफ्रा आर्चर। एक ही मैच खेला, जीरो विकेट, थोड़े उसके बाद अनफिट हुए, बट एक बार फिर से अगर फिट हो जाते हैं तो आपके आएंगे सीधा सीधा जेनसन की जगह पर, ठीक है। और फिर आपके अर्जुन तेंदुलकर है, एक मैच खेला, जीरो विकेट रहा। तो ये चीज है। और मेरे हिसाब से अगर जोफ्रा आर्चर खेलते हैं तो फिर थोड़ा मुंबई की टीम और ज्यादा मजबूत हो जाएगी। अब गाइस यहां पर हम देख लेते हैं कि इस टीम में जो आपकी हैदराबाद है, कौन कौन से प्लेयर हैं जो आज खेलने वाले हैं। देखो मुंबई की टीम हमने डिस्कस कर ली, एक एक प्लेयर का मैंने आपको दिखा दिया था कि कौन कितना इंपॉर्टेंट है कौन नहीं है, और यही चीज फिर आपकी टीम बनाने में काम आती है। जैसे कल मैंने शिवम दुबे का बता दिया था कि ये हैदराबाद क्या आरसीबी क्या जब जब खेलता है, जब जब मारता है, मारे उसने फिर से, ठीक है। तो ऐसे आज कुछ प्लेयर हैं जो आपको वैसे ही परफॉर्मेंस करके देंगे जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं। अब गाइस हैरी ब्रूक और आपके अग्रवाल ओपनिंग करेंगे, उसके बाद राहुल त्रिपाठी है, एडन मार्करम है, अभिषेक शर्मा है, हेनरिक क्लासेन है, मार्को जेंसन, उसके बाद भुवनेश्वर कुमार, उमरान मलिक, मयंक मार्कंडे और टी नटराजन, ये इनकी लाइनअप है। अब गाइस इसमें इनका जो ट्वेल्थ प्लेयर होगा वो वाशिंगटन सुंदर हो सकता है। और वाशिंगटन सुंदर का आपको बता दूं ये रोहित शर्मा को बहुत ज्यादा परेशान करता है, तीन बार आउट कर चुका है छब्बीस बॉल में, ठीक है। तो रोहित शर्मा के सामने एक बार फिर से परेशानी बन के आएंगे आपके वाशिंगटन सुंदर, और ये आएंगे सिर्फ बॉलिंग कराने के लिए। अब गाइस इस टीम में हम देख लेते हैं कि भाई मोस्ट ऑफ द ओवर कौन कौन से बॉलर कराने वाले हैं। तो इसमें आपके टी नटराजन तीन से चार ओवर, इनको बहुत ज्यादा विकेट मिलते नहीं मुंबई के अगेंस्ट, ये अभी याद रखना। मयंक मार्कंडे इनके चार जाएंगे, बहुत अच्छा फॉर्म में है, लगातार विकेट निकाल रहे हैं। उमरान मलिक के भी आज चार जाएंगे, उसके बाद भुवनेश्वर कुमार इनके भी तीन से चार ओवर जाने चाहिए, मार्को जेंसन के चार जाएंगे। बाकी आपके जो एडन मार्करम है, राइट आर्म ब्रेक बॉलर है, अगर सामने कोई ज्यादा लंबा टिक जाता है लेफ्टी, जैसे तिलक वर्मा हो गया, ईशान किशन हो गया, तो ये अपने आप को लेके आ जाएंगे और एक दो ओवर बॉलिंग करा के देंगे। तो ये इनके बॉलर्स होंगे, जिसमें डेथ में आपके नटराजन और उनके साथ में उमरान मलिक ये आपके भुवनेश्वर कुमार कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज है। अब गाइस इस टीम में वाशिंगटन सुंदर आएंगे बाद में बॉलिंग कराने, और इनको ओवर मिलेगा जब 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 इनको जरूरत होगी। रेगुलर चार ओवर नहीं कराएगा, एक या दो ओवर ही करा सकता है। और गाइस इस टीम में से सबसे पहले आप देखो राइट ही और लेफ्ट ही कितने हैं। टॉप चार तो भाई राइट हैंड बैट्समैन है, तो ऋतिक शौकीन के तो ऐसे ओवर कट जाते हैं। उसके बाद ये एक लेफ्टी है अभिषेक शर्मा, बाकी सारे के सारे राइट हैंड बैट्समैन है। तो इस वजह से मेरे को उम्मीद है कि आज ऋतिक शौकीन को कम ओवर मिलेंगे, इसलिए आप उनको ना लें तो ज्यादा अच्छा होगा स्मॉल लीग की टीम में। अब गाइस इस टीम में से हमारी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे, मैं एक बार फिर से हैरी ब्रूक को लूंगा। लास्ट मैच मैंने आपको बोला था कि आप हैरी ब्रूक को ले लो, बंदा मारेगा, बंदे ने सेंचुरी मार दी। आज मेरे को उम्मीद है ये मारेगा, लेकिन उतनी बड़ी इनिंग नहीं खेलेगा, कम से कम थर्टी प्लस तो खेलेगा ही खेलेगा। तो इसमें से मैं हैरी ब्रूक को ले रहा हूँ। मयंक अग्रवाल को एक बार फिर से मुझे उम्मीद नहीं है परफॉर्म करेगा, मैं नहीं लूंगा। मैं राहुल त्रिपाठी को लूंगा, मैं एडन मार्करम को लूंगा। ये मेरे तीन बैट्समैन हो गए। फिर यहाँ से मैं सीधा ये दो को ड्रॉप करूंगा और मैं जाऊंगा आपके मार्को जैनसन, उमरान मलिक और आपके मयंक मार्कंडे। ये तीन बॉलर्स मैं इस टीम से लेने वाला हूँ। ना मैं नटराजन को लूंगा, ना मैं भुवनेश्वर कुमार को लूंगा। हालांकि जो आपका रोहित शर्मा है उनको या तो आउट करेगा आपका आ, मार्को जेंसन या आउट करेगा आपका भुवनेश्वर कुमार रोहित शर्मा को, ठीक है। अब गाइज आगे मैं आपको दिखा देता हूं कि मैं क्यों किसको ले रहा हूं, क्यों किसको नहीं ले रहा हूं। देखो एक एक चीज आप फॉलो करते चले जाओगे ना भाई, आपको जीतने से कोई रोक ही नहीं सकता। और अगर आप बीस टीमें अलग अलग तरीके से अलग अलग सोच करके कॉम्बिनेशन बना लेते हो वीडियो देख करके, तो आप दो करोड़ भी आसानी के साथ जीत सकते हो। तो गाइज यहां पर आप बात कर लीजिए हैरी ब्रूक, लास्ट मैच में हंड्रेड, उसके पहले लगातार फ्लॉप चले जा रहा वर्ल्ड कप से, बट लास्ट मैच में ओपनिंग करी, थोड़ा फ्लैट पिच मिली, रन बना दिए। अगर आज फ्लैट पिच नहीं हुई ना, स्विंग विंग हुई स्टार्टिंग में, तो जल्दी आउट हो सकता है। तो इसलिए पिच रिपोर्ट देखनी जरूरी है, और पिच रिपोर्ट मैं आपको टेलीग्राम पर बताता हूँ टॉस के बाद। फिर आते हैं आपके मयंक अग्रवाल। मयंक अग्रवाल बीस रन, बाईस रन, पच्चीस रन से ऊपर ही नहीं जा रहा। इनको स्पिन से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है आज की डेट में। लेग स्पिनर उनको बहुत ज्यादा आउट कर रहे हैं, हालांकि स्पिनर्स के सामने काफी अच्छा खेलते थे बट इस वक्त नहीं खेल पा रहे। और इस ग्राउंड पर आप देख लीजिए इनका बीस का एवरेज है, इस टीम के अगेंस्ट भी इक्कीस का एवरेज है, तो बहुत अच्छा नहीं है। आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो हैरी ब्रूक या आपके त्रिपाठी की जगह पर। डिफरेंशियल पिक होंगे, ट्रंप कार्ड आपके हो सकते हैं स्मॉल लीग में, हालांकि रिस्की होंगे। बस आपके राहुल त्रिपाठी है, राहुल त्रिपाठी को आप देख लीजिए इस सीजन में काफी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, दो मैचों में, एक दो मैचों में फ्लॉप भी हुए, लेकिन मुंबई के अगेंस्ट लगातार दो मैचों में चौहत्तर और छिहत्तर रन की इनिंग खेली हुई है। नौ मैचों में दो सौ बीस रन बनाए और इस ग्राउंड पर भी लास्ट मैच में उन्होंने चौहत्तर बनाए थे मुंबई के अगेंस्ट, तो काफी अच्छा परफॉर्मेंस है आपके राहुल त्रिपाठी का, ठीक है। तो ये चीज है, ये चीज आप देख लीजिएगा। अब गाइस आगे आप देख लीजिए आपके जो प्लेयर है एडन मार्करम, हेनरी क्लासन और आपके Marco Jansen. Aiden Markram captain, batting अच्छी कर रहे हैं, पचास रन लास्ट मैच बनाए, उसके पहले सैंतीस बनाए, और इस टीम के अगेंस्ट आप देखोगे एक मैच बयालीस, एक मैच दो, तो काफी अच्छी एक इनिंग रही थी। और इस ग्राउंड पे एक ही मैच खेला है, उसमें इन्होंने सैंतीस बनाए, ठीक है। तो ये चीज है।
एडन मार्करम आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होंगे। और हेनरी क्लासन आप देख लीजिए विकेट कीपिंग करते हैं। अगर आपको लग रहा है कि ईशान किशन जल्दी आउट हो जाएगा तो आप इसको ट्राई कर सकते हो, क्योंकि हेनरी क्लासन स्पिन का बहुत अच्छा प्लेयर है। अभी तक हालांकि कोई बड़ी इनिंग आई नहीं है, एक ही मैच खेला उसमें सोलह बनाए। और आपके मार्को जेंसन, मार्को जेंसन दो मैच खेले, दोनों मैचों में दो दो विकेट निकाले और इस ग्राउंड पे एक मैच में दो विकेट ऑलरेडी ले चुके हैं। तो काफी अच्छे इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम है, जो ईशान किशन और आपके रोहित शर्मा दोनों को उखाड़ के ले जा सकते हैं स्टार्टिंग में ही, ठीक है। फिर आते हैं आपके अभिषेक शर्मा, भुवनेश्वर कुमार और आपके उमरान मलिक। भुवनेश्वर कुमार का परफॉर्मेंस ठीक है, हर मैच में एक विकेट निकाल रहे हैं, इस ग्राउंड पर भी विकेट मिले हैं और इस टीम के अगेंस्ट भी विकेट मिले हैं। बाकी रिसेंट में उतने विकेट नहीं मिले जितने के लिए फेमस है, जितने पहले लिया करते थे। और आपके अभिषेक शर्मा, इनको लेना तो शायद थोड़ा सा रिस्की होगा क्योंकि बहुत डाउन बैटिंग के लिए आ रहे हैं, बॉलिंग करा नहीं रहे। उमरान मलिक है, उमरान मलिक इस वक्त सबसे अच्छे फॉर्म में अपने पेसर्स में। इस टीम के अगेंस्ट देखो, इस ग्राउंड पे देखो, हर जगह विकेट ही विकेट दिखते हैं उमरान मलिक के सामने। अब ये हमारे लिए जरूरी हो जाते हैं। फिर गाइस आते हैं आपके मयंक मार्कंडे और टी नटराजन। मयंक मार्कंडे आप देख लीजिए, इन्होंने दो मैच खेले, दो मैचों में छह विकेट लिए, काफी गजब बॉलिंग करा रहे हैं। और इस टीम के अगेंस्ट पहली बार खेलेंगे। इस ग्राउंड पे इन्होंने दो मैच खेले, दो मैचों में आठ विकेट लिए, हर मैच में इन्होंने चार चार विकेट लिए इस ग्राउंड पे। तो मयंक मार्कंडे इस पिच पे जहां पर स्पिनर्स को हेल्प हो जाती है, एक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट लेग स्पिनर होंगे। फिर आते हैं आपके टी नटराजन। मैं टी नटराजन क्यों नहीं ले रहा? मैं इसलिए नहीं ले रहा, मुंबई के अगेंस्ट विकेट ही नहीं निकालता, तीन मैच जीरो विकेट। अगर इनको विकेट मिला भी तो डेथ में एक आध विकेट मिल सकता है, बाकी उसके अलावा नहीं मिलेगा। इस वजह से मैं, मैं नटराजन को नहीं ले रहा। आप चाहो तो स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो, और बाकी रिस्की तो है ही, ठीक है। तो ये हो गई मेरी हैदराबाद की प्लेइंग इलेवन। अब गाइस इसके अलावा जो इनका स्क्वाड है, जिसमें आप वाशिंगटन सुंदर को देख सकते हो, जिनको विकेट तो अभी तक मिला नहीं है और रन भी एक ही मैच में सोलह बनाए, तो एक बेस्ट प्लेयर होंगे स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो। अब्दुल समद है, फजल फारूकी है, आदिल राशिद है, इनमें से शायद कोई खेलेगा नहीं, खेला तो कोई आदिल राशिद खेल सकता है, बाकी उसके भी चांस कम है क्योंकि इनके पास ऑप्शन नहीं है ड्रॉप करने है किसी को। अभिषेक शर्मा खेलेंगे, अभिषेक शर्मा ने लास्ट में बत्तीस बनाए थे, तो ये चीज है। अब गाइस आगे आप देख लीजिए, अब मैं आपको दिखाता हूँ प्लेयर बैटल। भाई प्लेयर बैटल में क्या आएगा, वही आएगा वाशिंगटन सुंदर आपके रोहित शर्मा को 26 बॉल में दो बार आउट कर चुके हैं, और आपके उमरान मलिक ईशान किशन को 17 बॉल में दो बार आउट कर चुके हैं। ज्यादा कुछ है नहीं प्लेयर बैटल, फिर भी वाशिंगटन सुंदर के सामने थोड़ा सा रोहित शर्मा स्ट्रगल करते हैं, बहुत ज्यादा स्ट्राइक रेट से रन बनाते नहीं है। आपके चावला, अग्रवाल और त्रिपाठी को दो दो बार आउट कर चुके हैं और बहुत ज्यादा बॉल भी नहीं डाली है। त्रिपाठी को तो इन्होंने सात ही बॉल में दो बार निपटा दिया है। तो ये प्लेयर बैटल है। अब हमने हर एक चीज डिस्कस कर ली है। सबसे पहले पिच डिस्कस करी, फिर उसके बाद ग्राउंड, फिर कितना स्कोर बनेगा, पेसर्स को क्या मिलेगा, स्पिनर्स क्या मिलेगा, दोनों ही टीम की प्लेइंग इलेवन है ना, और प्लेइंग इलेवन में जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो मैंने आपको बताया, और उनमें कौन कौन से प्लेयर हैं जो आज आपकी स्मॉल लीग की टीम में होने चाहिए वो सारे डिस्कस किए। अब फिलहाल मैं आपको दिखा देता हूं मेरी Vision11 की टीम जो अभी मैंने बनाई हुई है। हालांकि आपको पता है ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल विनिंग टीम मेरी आपको मिलेगी टॉस के बाद टेलीग्राम पर। तो जिसने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। अभी जो मैंने टीम बनाई हुई है उसमें आप देख सकते हो, विकेट कीपर मैंने ईशान किशन को लिया हुआ है, बैटिंग में मैंने हैरी ब्रूक, तिलक वर्मा, त्रिपाठी और सूर्य कुमार यादव को लिया हुआ है। मैंने ना मयंक अग्रवाल को फिलहाल लिया हुआ है, ना मैंने आपके रोहित शर्मा को लिया हुआ है। अगर उनको लेना होगा तो मैं पिच रिपोर्ट देख करके आपको बता दूंगा।
ऑलराउंडर में मैंने मार्करम को लिया हुआ है और जैनसन को लिया हुआ है। आप चाहो तो यहाँ पर एक बैट्समैन या एक बॉलर कम करके फिट कर सकते हो अपने कैमरून ग्रीन को, ठीक है। बॉलर्स की बात करें तो मैंने उमरान मलिक को लिया हुआ है, पीयूष चावला को लिया हुआ है, रायल मेरेडिथ को लिया हुआ है, मयंक मार्कंडे को लिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर मैंने फिर से नटराजन को ड्रॉप किया है और भुवनेश्वर कुमार को ड्रॉप किया है। तो ये मेरे कुछ प्लेयर हैं जो आज मेरी टीम में होंगे, इसमें मेरे इंपैक्ट प्लेयर होंगे, जो मेरे ट्रंप कार्ड होंगे, उसमें आपके एक तो मार्कंडे होगा और दूसरा मेरा यहाँ पर ट्रंप जो होगा वो आपका कैमरून ग्रीन को ड्रॉप करना होगा, ठीक है। अब ये टीम है, इसमें जैसे भी जो भी चेंज होगा मैं आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पे बता दूंगा। तो जिन भाइयों ने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया और आपको मेरी फाइनल विनिंग टीम चाहिए जिसके साथ मैं लाखों विन कर रहा हूं, तो अभी जाओ आप टेलीग्राम पे, जा करके टेलीग्राम पे Fantasy Cricket Guru Telegram channel है, मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं, ये जाकर ज्वाइन कर लीजिए। लगभग तेरह लाख लोगों ने ज्वाइन किया हुआ, कितने? लगभग तेरह लाख लोगों ने। आप भी जाओ, जाकर के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक से जाकर ज्वाइन कर लो, ठीक है। अगर लिंक से ज्वाइन नहीं हो रहा तो आप टेलीग्राम पर सर्च कर लेना Fantasy Cricket Guru, आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं टेलीग्राम पर, बेस्ट ऑफ लक।